कि लंकेश की जेहो राम का एक दूत आया है वो लंकेश से भेंट करना चाहता है देखा पुत्र मेगनाद कि राम मुझसे इतना भैबित है कि वो स्वयम नहीं आया और नहीं उसने आक्रमन किया उसने अपना दूत भेज दिया जाओ भीतर ले आओ उसे जो आग्या महाराज जे श्री राम जे श्री राम जे श्री राम जे श्री राम रावण के समक्ष उस तुछ मानव राम की जे जे कार कर रहे तू कौन है रहे तू मैं बाली पुत्र युव्राज अंगत हूँ तो प्रमुश्री राम ने मुझे अपना दूद बना कर तुम्हारे पास भीजाए तू बाली का पुत्र है हां लंकेश और मुझे पूर्ण विश्वास है कि तुम्हारा मेरे पिता से अच्छा परिछे रहा है कि आप बाली मेरा मित्र अवश्च था अपन तो धिकार है तुछ परंगत कि जिसने तेरे पिता की हत्या की दूजी का दूद बन कर आया है वो भी मेरे सामने लंकेश के सामने जिसने मेरे पिता का वद किया उसने ये निर्णे नियाय आदर्ष मानवता और संबन्दों के परिभाशा पाप पुर्ण्य का विचार करके ही किया था अच्छा परूंतु जिसका वद्ध हुआ था अंगद वो तो तुम्हारा पिता था ना किसी का पिता यदि अधर्म के मार्क पर चलने लगे तो पुत्र का ये कर्तव्य होता है कि उनका विरोध करें किन्तु पिता तब भी न माने तो पुत्र का ये धर्म हो जाता है कि उनका त्याग करते हैं मुझे तो इस बात का दुख और आश्यर है कि तुम्हारे पुत्र मेगनाद ने तुम्हारा अभी तक त्याग कैसे नहीं किया अपने दूध होने की सीमा पार मत कर यो व्राज अंगद मुझे मेरी सीमा ग्यात है मेगनाद किन्त तुम अपनी सीमा भूल चुके हो तुम स्रिष्टा चार की सीमा पार कर चुके हो मैं दूध हूँ और इस सभा में मैं तुम्हारे पिता श्री लंकेश से बात कर रहा हूँ फिर भी तुम बीच में आगे घौर अश्चरे है हां तो लंकेश मैं तुम्हारे लिए प्रभुश्री राम का एक संदेश लाया इसी में तुम्हारा तुम्हारी प्रजा का तुम्हारे वंच और सारी लंका का हित है क्योंकि यदि युद्ध हूँ तो वो कितना भयानक होगा ये तुम नहीं सो सकते और नहीं में वखान कर सकता हूँ राम एक साधारन मान हुए अंगत अती साधारन ना दूसमें सहस है नहीं शक्ति और नहीं बल कुछ नहीं है उसमें लंकेश तुम प्रभुश्री राम की शक्ति की बाद छोड़ो उनके समक्ष तो मैं मात्र दिनके के समान हूँ तुम मेरी शक्ति पर इच्छा ले लो तुम्हें अनुमान हो जाएगा लो मैं अपना एक पैर धरती पर रखता हूँ तुम यहां अपनी समा में उपस्ति सभी सभाजनों को आदेश दो कि वे एक साथ मिलकर मेरे इस पैर को हिला मात्र दें प्रभुश्री राम की सौगन्द वे सीता माता का हार जाएंगे और लंका से बिना युद्ध किये ही लोट जाएंगे जो और इस वानर का पैर चड़ कर दो कर दो को कि अ earlier ब कि बैवर हुआआए हुआए हुआए हुआ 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 हाँ लूराथ हुआ हुआ हुआ... हुआ ढुमज सो अब जब जब बिया दना जब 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 इब ऑना कुम सुच चू कुम सुच अब पैर जड़ से उखाड़ कर फैक दो पुत्र जाओ हहा पुत्धज द नाओ कर फैक अ कर फैक घड़ हुआ कर पैश्न म्षी कुत्भी oldestन आड़ कर अ कर फैक हुआ एॉप मेधर ऺर खैक जए ह Expandil प्योओ कर फैक प्रaff obvious ओच्छह वै कर अ कर इंड़ बाद कर लो, बाद कर दो हुँँँँँँ झाल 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 मेरे चरण छूने से क्या होगा रावन चरण छूने हैं तो प्रभुश्री राम के छूओ तुम्हारा उधार हो जाएगा अंगर्द अभी तो तुमने मेरे एक पैर का चमतकार देखा है रावन कहीं यह दि मैंने अपना हाथ हिला दिया तो नर्थ हो जाएगा लेकिन इसके लिए मुझे मेरे प्रभुश्री राम की आज्या प्राव्द नहीं है इसलिए अब मैं चलता हूं तुमसे अब बरानगूमी में ही भेठाओगी रगुकुल श्रीरोमाणीश्री प्रभु रामचंद्रकी जैए जैए श्रीराम जैए श्रीराम जैए श्रीराम यद्ध की तैयरियां दियाए याज 오 IT झाल झाल